कॉंग्रेस पार्टी ने नियाय यात्रा के बाद नियाय पत्र जारी कर दिया है जिहां कॉंग्रेस पार्टी ने अपने मैनिफिस्टो का नाम नियाय पत्र दिया है लेकिन बीज़ेपी आखर इसके तुलना मुस्लिम लिख के मैनिफिस्टो से क्यों कर रही है आज यही हम आपको इस वक्त बताने जा रहे हैं ऐसे कौन-कौन से पॉइंट से जहां पे Muslim League के Manifesto जो कि साल 1936 में आई थी उससे तुलना की जा रहे हैं हाला कि इस मसले को लेकर कॉंग्रेस पार्टी चुप नहीं बैठी है खामोश नहीं है इतने बड़े संगीन आरूप के बाद वो सीधे चुनावायोग पहुँच चुकी है क्या ऐसे पॉइंट्स डाल दिये हैं इस 2024 के चुनावी माहल में जहां से बाते इतनी बिगरती हुई नसर आ रही है और सीधे BJP हमलावर इस Manifesto को लेकर कि आपने तो Muslim League की बाते उठा कर डाल दिये इस Manifesto में अब मैं आपको पॉइंट्स किनाती हूँ दरसल हुआ ये है कि 1936 में जो Muslim League की सोच थी विवाजनकारी सोच ऐसा माना जाता है BJP भी कहती रही है और देश के अलग-अलग जो लोग है वो भी कहते रहे हैं उसमें इस बात का जिकर किया गया था कि जो Muslim Personal Law Board है उसको यानि मुसलिम और हला कि उस वक्त Muslim Personal Law Board की उस तरीके से चर्चा नहीं थी लेकिन Muslimों के लिए जो महौल था उससे ही Muslim League भी ये बाते दोहराने की कुशिश करती थी कि हम उनकी सुरक्षा करेंगे उनके लिए जो अलग law है उसे हम खायम रखेंगे और यही बाते आज 88 साल बाद भी Congress Party कह रही ही है तो सीधे BJP तुलना कर रही है किसे Muslim League से कर रही है कि आपकी भी सुच ऐसी ही है अब मैं आती हूँ दूसरे पॉइंट पर वो दूसरा पॉइंट क्या है एक तरह पूरे देश में महौल है UCC को लेकर आपको याद होगा पुशकर सिंधामी ने जो क्युत्राखन के CM है वहाँ पे UCC को cabinet से पास भी करा दिया उसके बाद महौल कि शायद ये पूरे देश के लिए लागू होगा यानि एक देश एक कानून सब के लिए एक ही कानून कोई धर्म मजभब का एंगल नहीं होगा ये UCC की बड़ी बाते हैं हलाके केंदर सरकार अभी भी इस पर विचार ही कर रही है अब जो नियाए पत्र है यानि कॉंग्र अब बहु संख्या कहते हैं तो कौन आता है बहु संख्यात में हिंदू आते हैं और यही वज़ा है कि सवालों के घेरे में कॉंग्रेस पार्टी को ले रही है बीजेपी अब ये मामला चुनावायक पहुंचा है चुनावायक के तरफ से अभी कोई उस तरीकी का कमेंट आ कारी रखने की बाद कॉंग्रेस पार्टी दोहरा रही है तो जाहिर सी बात है कि इसे हिंदू विरोधी या राष्ट विरोधी के तौर पर बीजेपी प्रचारित करेगी ये कॉंग्रेस पार्टी को अच्छे से मालूम है क्योंकि ये बहुत दिनों से 370-370 खत्म होने के बाद यू-सी-सी पर ही फोकस किया गया था और ऐसा माना भी जा रहा है कि संभूता अगर सरकार बनती है दोबारा बीजेपी की तो वो इस पर फोकस करने वाली है यू-सी-सी को लेकर अब कॉंग्रेस पार्टी ने चुनावा यूग में शिकायत तो कर दी है लेकिन हर चुनावी माहौल में कहीं न कहीं बीजेपी ने घेर लिया है कॉंग्रेस पार्टी को इस मुद्धे पर आप कमेंट करके बता सकते हैं कि क्या वाकई जो में निफ्सस्टो में कॉंग्रेस पार्टी ने बाते रखी है उससे उसकी चुनावती बढ़ने वाली है या लोग उस पर भरूसा करेंगे